नमस्कार दोस्तों, मैं आरटी चिल्लर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel job finder में। फ्रेंड्स, यहां पे हम करने वाले हैं इंडिया जीके के 50 मोस्ट एंड एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो आपकी आने वाली परीक्षा हरियाणा ग्राम सचिव, कैनल पटवारी, पटवारी और पुलिस, इन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके ये होने वाले हैं। तो आप प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। उसके बाद यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा देना ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो वो है रावी नदी के किनारे। तो हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वैदिक देव वर्षा तथा गर्जन से संबंधित है? कौन सा वैदिक देव वर्षा तथा गर्जन से संबंधित है? तो वो हो गए आपके इंद्र देव। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिका के लेखक कौन है? सिंपल क्वेश्चन है, सभी को पता होना चाहिए। सिंपल सिंपल चीजें, आगे आगे लेवल आपका थोड़ा हार्ड होता जाएगा। तो यहाँ पे इंडिका के लेखक है वो है मेगस्थनीज। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। आप लास्ट में कमेंट करके जरूर बताना आपके 50 में से कितने सही हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलिंग युद्ध के बाद सम्राट अशोक ने कौन सा धर्म स्वीकार किया? कलिंग युद्ध के बाद सम्राट अशोक ने कौन सा धर्म स्वीकार किया? तो वो क्या था? बौद्ध धर्म। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो वो करवाया था राष्ट्रकूटों द्वारा। तो किसके द्वारा कर किया गया था? राष्ट्रकूटों द्वारा। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सम्राट अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया था? हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ उसमें अकबर की सेना का नेतृत्व है वो किसने किया था? तो वो किया था मानसिंह प्रथम ने। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाए। हमने पूरी कोशिश की है कि आपके पास एक भी परसेंट आपके पास एरर ना हो। फिर भी यदि आपको किसी भी क्वेश्चन पे थोड़ा बहुत भी डाउट हो आप नीचे कमेंट जरूर करना, आपके सारे क्वेश्चनों का रिप्लाई वहां पे मिलेगा। नंबर सात, कौन से फ्रांसीसी यात्री ने छह बार भारत की यात्रा की? कौन से फ्रांसीसी यात्री ने छह बार भारत की यात्रा की? तो वो हो जाएंगे आपको यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो आ जाएगा टेवरनियर ने। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे।
Dhurina app लेकर आया है हरियाणा पुलिस, हरियाणा ग्राम सचिव, haryana GK, इंडिया GK व अन्य हरियाणा के कोर्सेज पर 25 फरवरी रात 12 बजे तक 80% तक की भारी छूट, जहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं हरियाणा के टॉप कोर्सेज को कम से कम फीस में। इसके साथ आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Dhurina App पर आप पा सकते हैं फ्री टेस्ट सीरीज व हैंड रिटन नोट्स जो कि एक्सपीरियंस टीचर के द्वारा तैयार किए गए हैं। और यदि आप हरियाणा एग्जाम के लिए बुक्स खरीदना चाहते हैं तो आप प्रदीप सर के द्वारा संचालित इन बुक्स को ले सकते हैं। तो देर किस बात की, डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से अभी डाउनलोड करें Dhurina App को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल सम्राट ने दीन पनाह नगर की स्थापना की? किस मुगल सम्राट ने दीन पनाह नगर की स्थापना की? तो वो की थी हुमायूं ने। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के प्रसिद्ध शासक फरीद को और किस नाम से जाना जाता था? दिल्ली का जो प्रसिद्ध शासक था फरीद, उसको और किस नाम से जाना जाता था? तो उसको नाम से जाना जाता था शेरशाह। तो शेरशाह का पहले नाम क्या था? फरीद। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो फरीद को किस और नाम से जाना जाता था? शेरशाह के नाम से। अगला क्वेश्चन, कन्नौज का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता होना चाहिए, नहीं पता वो उसको मैं बता देता हूं। कन्नौज का युद्ध है वो मुगल और शेरशाह के बीच लड़ा गया था। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो वो था पार पामस्टन। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। कौन था? पामस्टन। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? तो ये बने थे एक बार। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? तो वो की गई थी 1923 ईस्वी में। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यों के राज्यपालों की केंद्र द्वारा नियुक्ति का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? राज्यों के राज्यपालों की केंद्र द्वारा नियुक्ति, उसका जो प्रावधान है वो कौन से देश के संविधान से लिया गया है? तो वो लिया गया है कनाडा के संविधान से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश दिया जाता है। संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश दिया जाता है तो वो दिया जाता है नीति निर्देशक तत्वों में, नीति निर्देशक तत्वों में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन से पदाधिकारी को संसद महाभियोग द्वारा पद से हटा सकती है? इनमें से कौन से पदाधिकारी को संसद महाभियोग, तो महाभियोग सभी को पता है किस पे लगता है, राष्ट्रपति पे, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? भारत के जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें पहली महिला न्यायाधीश थी वो कौन थी? तो वो थी M Fatima Bibi. Option A आपका यहाँ पे सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा अध्यक्ष त्यागपत्र किसे देता है? विधानसभा का जो अध्यक्ष होता है वो त्यागपत्र है वो किसे देता है? तो वो देता है उपाध्यक्ष को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाए। क्वेश्चन नंबर 19, भारत में स्थानीय स्वशासन का जन्मदाता किसे माना जाता है? भारत में स्थानीय स्वशासन का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो वो माना जाता है लॉर्ड रिपन को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज संस्थाओं का निर्माण सर्वप्रथम किस राज्य ने किया था? पंचायती राज संस्थाओं का निर्माण सर्वप्रथम किस राज्य ने किया था? तो वो किया था राजस्थान ने। और उसके बाद आपको बताना सेकंड नंबर पे किसने किया था, वो आपको कमेंट में बताना है। तो पहली बार तो सर्वप्रथम किसने किया, राजस्थान ने। सेकंड नंबर का आपको कमेंट करके बताना है क्वेश्चन बीस का आंसर। एक की संविधान में परिसंघ व एकिक प्रजातियों का यह अनूठा मिश्रण है, उपयुक्त कथन है वो किसका है? तो ये कथन है वो है दुर्गादास बसु का। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति निर्देशक तत्वों का मुख्य उद्देश्य क्या है? नीति निर्देशक तत्वों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो वो है लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना। लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाए। क्वेश्चन नंबर 23, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो वो की जाती है लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? अधिकांश ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? तो वो पाए जाते हैं प्रशांत महासागर में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक नवीकरणीय संसाधन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक नवीकरणीय संसाधन नहीं है? तो वो है जीवाश्म ईंधन। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जीवाश्म ईंधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंगूर की खेती को क्या कहते हैं? अंगूर की खेती को क्या कहते हैं? तो वो कहते हैं विटीकल्चर। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बेल आइकन जरूर दबाना ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पर महत्वपूर्ण इस्पात उत्पादन केंद्र कहाँ है? भारत का महत्वपूर्ण इस्पात उत्पादन केंद्र कहाँ पर है? तो वो है उपरोक्त सभी में, भिलाई में भी है, दुर्गापुर में भी है और जमशेदपुर में भी है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा मैदान में नदियों के तट के सहारे पाई जाने वाली जलोढ़ मिट्टी या जलोढ़ मृदा को क्या कहते हैं? गंगा मैदान में नदियों के तट के सहारे पाई जाने वाली जलोढ़ मृदा को क्या कहते हैं? तो वो कहते हैं खादर। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिक तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर फैला हुआ है? कौन सा एक जो है इन चारों में से जो पृथ्वी के सबसे अधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है? तो वो है आपका समुद्रिक। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही हो जाए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान है। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका लेह। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो वो थे शाक्य वंश से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? तो वो हो जाएगा आपका महावीर। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? तो वो निकाला था चंद्रगुप्त मौर्य ने। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से विद्या की सबसे पुरानी पीठ कौन सी है? निम्नलिखित में से विद्या की सबसे पुरानी पीठ कौन सी है? तो वो है तक्षशिला। सबसे पहले ये आई थी आपकी तक्षशिला, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएं निर्मित की गई, या कौन से काल में अजंता की गुफाएं हैं वो निर्मित की गई? तो वो की गई थी गुप्त काल में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था? खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो वो किया था चंदेल राजपूत ने। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची का महान स्तूप कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार पूछा जा चुका, आगे भी आने के पूरे पूरे चांस है। तो सांची का जो स्तूप है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो है मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश में जगह पूछे तो रायसेन में है, रायसेन में। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही ज्यादा। अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो वो बनवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? भारत का तोता है वो किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है अमीर खुसरो को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में चमड़े का प्रतीक मुद्रा किसने प्रारंभ की? भारत में चमड़े की प्रतीक मुद्रा किसने प्रारंभ की? तो वो की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान कब अपनाया गया था? इनमें आप कंफ्यूज होते हो या आपका कंफ्यूजन अभी मैं दूर कर देता हूं यहाँ पे। तो देखिए, भारतीय संविधान कब अपनाया गया था? तो अपनाया तो गया था वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन लागू हुआ था वो हुआ था 26 जनवरी 1950 को। तो यहाँ पे पूछा अपनाया कब गया, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया और लागू हुआ था वो हुआ था 26 जनवरी 1950 को। तो दोनों अलग अलग हैं, याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? संविधान बना उस समय कितने मौलिक मौलिक अधिकार हैं वो दिए गए थे? तो उस समय सात दिए गए थे, जिनमें से एक अब संपत्ति का अधिकार है उसको हटा दिया गया है, अब मौलिक अधिकार छह है। तो प्रारंभ में पूछा है तो आपके सात वहां पे आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेस की स्वतंत्रता इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से मिलती है? प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से मिलती है? तो वो मिलती है अनुच्छेद 19 से और क भाग से, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार निर्मित किए जा सकते हैं, मौलिक अधिकार निर्मित किए जा सकते हैं तो वो किए जा सकते हैं राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, प्रथम भाषाई राज्य किसने बनाया गया था या प्रथम भाषाई राज्य है वो कौन सा बनाया गया था? तो प्रथम भाषा के आधार पर जो राज्य बना था वो था आपका यहाँ पे आंध्र प्रदेश। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्ल कार्ल मार्क्स द्वारा लिखित है, तो कार्ल मार्क्स द्वारा कौन सी चीज लिखित है इनमें से बताना आपको, तो वो है दास कैपिटल। कौन सी है? दास कैपिटल। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह हैं? लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह हैं? तो वो हैं 36 द्वीप समूह। और कई बार आपसे पूछ लेता है कि लक्षद्वीप की राजधानी क्या है, तो वो हो जाएगी, कईयों में कावर्ती आ जाता है, कईयों में कवरती आ जाता है, तो ये देख लेना, जो भी आए वो आप लिख देना, ठीक है। तो कितने द्वीप हैं? 36 द्वीप है। झीलों का अध्ययन क्या कहते हैं? झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं या झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है आपका लिम्नोलॉजी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कौन सी नदी को खुला नाला कहा जाता है? भारत में कौन सी नदी को खुला नाला कहा जाता है? तो वो कहा जाता है यमुना नदी को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन और आज के वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन, भारत में किस राज्य को धान का कटोरा कहते हैं? जो ऑप्शन दे रखे हैं उनमें आपको बताना है भारत में किस राज्य को धान का कटोरा कहते हैं, तो वो हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जो ऑप्शन में दे रखे हैं उस हिसाब से, तो आपको वीडियो कैसा लगा, यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और जो नीचे कमेंट करके आपको ये ज़रूर बताना है कि आपके 50 में से कितने सही हुए, ताकि आपको भी अपनी तैयारी पता चले और आने वाले सभी एग्जाम के लिए हमारी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। धन्यवाद।